नमस्कार दोस्तों, आप सभी का sai repair में स्वागत है। ये वीडियो होने वाली है speedometer gear, जिसे हम worm gear या pinion gear भी बोलते हैं, इसे change करने के ऊपर। अगर आपकी motorcycle का speedometer जो काम नहीं कर रहा है तो आपको सबसे पहले इसे डायग्नोस करके ये पता लगा लेना है कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। और इस टॉपिक के ऊपर जो मैंने पहले एक वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मान लीजिए कि आपने इसे जो डायग्नोस किया और आपको ये पता चलता है कि आपके जो speedometer gear है वो ख़राब है, तो आपको जो इन्हें change कर लेना चाहिए। और मैं जो ये प्रोसेस आपको दिखाने जा रहा हूँ ये सभी motorcycle के लिए बिल्कुल सेम रहेगा, चाहे उसमें एक डिस्क ब्रेक लगी हो चाहे वो ड्रम ब्रेक वाला हो। तो सबसे पहले आपको जो अपनी speedometer केबल जो है वो ओपन कर लेनी है। आपके केस में ये हो सकता है कि यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर लगा हो या क्लिप लगा हो, तो आप उसे जो है वो एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो पुश करके भी निकाल सकते हैं। मेरे केस में जस्ट ये इस तरह से घुमा के निकल जाती है। तो सबसे पहले आपको इसे केबल को ही रिमूव करना है और इसे साइड पे आपको लगा देना है। Then उसके बाद में आपका जो ये एक्सल है, फ्रंट axle, इसे इसका ये नट ओपन करके इसका जो फ्रंट axle है पूरा रिमूव कर देना है और अपना जो ये speedometer का जो केस है ये बाहर निकालना है। तो ये रहा हमारा speedometer gear case, जिसे हम speedometer gear box भी बोल सकते हैं। और जितनी भी motorcycle जिनमें डिस्क ब्रेक आती है उसमें आपको कुछ इस तरह का ही speedometer gear case देखने को मिलेगा। और जो ड्रम ब्रेक वाली मोटरसाइकिल्स आती हैं उनमें जो ये gears रहते हैं speedometer के, ये इनबिल्ट रहते हैं, जो यहाँ पे एक प्लेट जैसी लगी रहती है ड्रम ब्रेक के साथ में, उसी में ये इनबिल्ट रहते हैं। तो इनकी वर्किंग और जो अभी इसमें अंदर gears रहते हैं वो बिल्कुल सेम रहते हैं। बस फ़र्क ये रहता है कि जितनी भी डिस्क ब्रेक वाली मोटरसाइकिल्स आती हैं उनमें आप अगर ये जो हमारा gear box है या इनके जो gears है ये ख़राब हो जाएं तो ये पूरा का पूरा जो सेट है ये भी आपको मिल जाता है। और अगर आप इनके जस्ट gear ख़रीदना चाहें तो इनके gears भी आपको इंडिविजुअली मिल जाते हैं। तो इसके gear को जो बाहर पहले आपको बाहर निकालना पड़ेगा, जो उसके पुराने वाले gear हैं। तो इसका जो ये एक यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ब्लैक जैसा gear है, इसे बाहर निकालने का जो आसान तरीका वो ये है, यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर आप लगाएं और इसे इस तरह से रोटेट करें तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही आराम से जो है वो बाहर आ जाता है। ये देखिए, मैं आपको एक बार फिर से करके दिखा देता हूँ। ये मैंने अंदर को इसे पुश कर दिया और यहाँ पे मैंने स्क्रू ड्राइवर लगाया और इसके बाद इसे मैं इसे घुमाया तो आप देख सकते हैं कि ये दोबारा से ऊपर अपने आप ही उठ गया है। और जो थोड़ा बहुत रह जाता है उसे आप जो है वो स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो इस तरह से इसे पकड़ के जो है वो बाहर की तरफ को खींच लें। तो ये देखिए, ये इसमें एक plastic का gear लगा रहता है और इसके जो अंदर में जहाँ पे हमारा यहाँ पे हमारी जो speedometer केबल लगती है इसके अंदर में भी एक जो वो आप देख सकते हैं बीच में आपको यहाँ पे एक gear मिलेगा देखने के लिए। ये देखिए, तो ये हमारा मेटल का gear होता है। और जितनी भी डिस्क ब्रेक की मैं ये जो मतलब डिस्क ब्रेक वाली जो मोटरसाइकिल्स हैं उनमें ये जो gear box लगा रहता है, इसका ये plastic gear ही ज़्यादातर ख़राब होता है। इसमें जो मेटल वाला gear है वो कभी भी ख़राब नहीं होता है। इवन तो ये वाले gear भी बहुत कम देखे गए हैं ख़राब होते हुए। इसमें ज़्यादातर यही प्रॉब्लम आती है कि यहाँ पे एक ये जो आप देख रहे हैं मेटल प्लेट यहाँ पे लगी हुई है, इसे हम ड्राई प्लेट भी कहते हैं। यहाँ ज़्यादातर इसी की वजह से प्रॉब्लम आती है। और मान लीजिए कि आपका ये अगर gear जो वो plastic वाला ख़राब हो जाए तो आपको जो इस gear को लेके जाना है और बाज़ार में से जो इसे दिखा के आप जो बिल्कुल सिमिलर जो gear है वो ला के इसमें डाल सकते हैं। तो जस्ट आपको यही replace करना होता है। तो मान लीजिए कि अगर आपका ये जो अंदर वाला gear है, जो मेटल वाला gear है, ये भी ख़राब हो जाए तो इसे आपको किस तरह से replace करना है वो भी मैं आपको इसमें चेक करवा देता हूँ। तो इसके लिए आपको जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लॉक लगा हुआ है। इस लॉक को आपको ओपन करना है और इस लॉक को ओपन करने के लिए यहाँ पे ये छोटा सा स्क्रू ड्राइवर है, इसे खोलना पड़ेगा। तो ये देखिए, ये हमारा लॉक जो बाहर निकल चुका है और इसके बाद में ये यहाँ पे एक bushing जैसी लगी रहती है, तो इसे हमें एक प्लायर की मदद से जो है वो बाहर की तरफ को निकालना पड़ता है। और ध्यान रखें कि आप इसे जो थ्रेड्स के पास से ना पकड़ें, बिल्कुल इस एज के पास से पकड़ें और आपको इसे धीरे धीरे रोटेट करते हुए जो है वो बाहर की तरफ को निकालना है। ये देखिए, बड़े आराम से बाहर निकल चुका है। और इसके अंदर में एक ये वाशर लगी होती है, तो इसका ध्यान रखें। और ये रहा हमारा gear. एक वाशर जो है वो नीचे में भी होगी, तो ध्यान रखें कि वो अपनी प्लेस पे ही हो या आप जब बाहर निकालें तो वो निकल ना जाए। एक वाशर जो है वो ये कुछ इस तरह से लगती है और एक वाशर जो है वो यहाँ ऊपर की तरफ से लगती है। तो ये रहा हमारा जो मेटल वाला gear है। ये बहुत ही रेयर केसेस में जो ख़राब होता है। ये अगर इसमें कहीं थोड़ी बहुत सी रगड़ लग के जंग वगैरह लग जाए तो ये ख़राब हो सकता है, लेकिन ये ख़राब नहीं होता है। तो इस तरह से आपको इसे बाहर निकालना है। अब मैंने इसे जो बाहर निकाल ही लिया है, तो मैं इसे जो अच्छी तरह से क्लीन करके इसमें जो दोबारा से greasing कर दूंगा। तो मेरे तो केस में ये दोनों ही gear जो बिल्कुल सही हैं। मैंने जस्ट आपको ये दिखाने के लिए कि किस तरह से आपको इन्हें change करना है, इन्हें ओपन किया था। तो अभी जस्ट इसे मैं जो एक कपड़े की मदद से क्लीन कर लूँगा और उसके बाद इसमें जो greasing करके इसे दोबारा से असेंबल कर दूंगा। आप देख सकते हैं कि मैंने इस speedometer gear case को जो है वो अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है, अंदर से भी और बाहर से भी, और साथ ही मैं इन gears को भी अच्छी तरह से क्लीन कर लिया जो उनके ऊपर greasing लगी हुई थी वो सारी ग्रीस जो मैंने साफ़ कर दी है। तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि जब भी आप इस सेट को जो replace कर रहे हैं इन gears को, तो आपको जो इन्हें किस तरह से लगाना है और इनकी जो greasing करनी है। तो सबसे पहले हम जो है वो इस इस वाले gear को डालेंगे जो हमारा बाद में speedometer की जो केबल है उसके साथ लगता है। तो सबसे पहले हम इसकी जो greasing करेंगे।
तो आपको जो इस तरह ऊपर इस तरह से ग्रीस लगा देनी है, बहुत ज़्यादा भी नहीं लगानी है, और इस तरह से थोड़ी फैला दें। और ध्यान रखें कि आप इन छोटी वॉशर्स को इसमें ज़रूर लगाएँ। और इनकी जो शेप है वो कुछ इस तरह से है, ये आगे की तरफ को बेंड है और इस तरफ को ग्रूव है, तो इसे इस तरह से लगाना है ताकि ये मेटल की बॉडी पे जा पे बैठे और उसके साथ ये रगड़ ना खाए। तो इस तरह से इसे जो वो अंदर डाल दें, ये अपनी सीट पे जाके बैठ जाएगा। और उसके बाद में इसकी जो ये दूसरी वॉशर है तो इसे हमें इस तरह से पकड़ के बिठाना है। और उसके बाद में इसका जो ये बुश है इसे हमें इसमें लगा के इसे जो वो दबा देना है। तो ये अपनी सीट पे बैठ चुका है। और इसके बाद में हम इसका जो हमने लॉक निकाला था उस लॉक को लगा देंगे। और इसके बाद में आप चाहें तो इसमें जो वो स्क्रू ड्राइवर लगा के इस तरह से चेक भी कर सकते हैं कि आपका जो gear है वो रोटेट कर रहा है या नहीं। ये देखिए मेरे केस में ये रोटेट कर रहा है। और इसके बाद में आपको जो इसका ये प्लास्टिक वाला gear है इसमें भी आपको greasing करनी है। और ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा greasing नहीं करनी है, इस बात का ध्यान रखना है। बाहर से भी और इसके अंदर में भी आपको greasing लगानी है, चाहे आप इस शाफ्ट पे ऊपर लगा दें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं इसके अंदर में यहाँ पे greasing लगा दूँगा। यहाँ पे ग्रीस लगा के इसे एक बार जो है रोटेट कर दें और इस तरह से इस ग्रीस को फैला के आप चाहें तो थोड़ी और भी इसमें ग्रीस लगा सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। लेकिन ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा भी इसमें ग्रीस ना हो। तो इतनी सफिशिएंट है। इसके बाद में इसे जो वो इस तरह से लगाना है, ये नीचे की तरफ, ये देखिए यहाँ पे कुछ एज निकले हुए हैं, ये ऊपर की तरफ रहेंगे और ये बिल्कुल बॉटम का पार्ट है, ये नीचे की तरफ जाएगा। तो आपको इस तरह से इसे अंदर पुश कर देना है और ये जाके अपनी सीट पे बैठ जाएगा। जो एक्सेस इसमें ग्रीस लगी हुई है उसे आप इस तरह से क्लीन कर लें। और इसके बाद में आप जो एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस तरह से चेक भी कर सकते हैं कि आपका जो gear है वो रोटेट कर रहा है या नहीं। तो ये देखिए मेरे केस में तो ये gear वर्क कर रहा है, ये देखिए। इसके बाद आपको इस speedometer gear case को जो है वापस से इंस्टॉल कर देना है। जिस तरह से हमने इसे रिमूव किया था उसी तरह से हम इसे जो इंस्टॉल कर देंगे। तो सबसे पहले इसे लगा के इसकी पोजीशन पे जो हमें इसे लगा के सेट कर देना है और बाद में इसका जो हमने फ्रंट एक्सल निकाला था उसे लगा के हम इसका जो नट है वो टाइट कर देंगे। और इसके बाद में हमने जो इसकी speedometer केबल निकाली थी उसे भी हम लगा देंगे। तो कुछ इस तरह से आप भी अपनी motorcycle के speedometer gears को जो वो change कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और ऐसे ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।